दोस्तों Web Technology के playlist में अब हम बात करने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ EJB के बारे में। तो इसके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, चलो उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली मैंने यहाँ पे जो टाइप्स होते हैं इसके मैंने लिखे हैं, तीन टाइप्स होते हैं। पहला सेशन बीन होता है, दूसरा Message-Driven Beans होता है और Entity Beans होता है। तो ये जो तीनों टाइप्स होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं काफ़ी बार, तो इसे बहुत ध्यान से समझना। सेशन बीन में बेसिकली दो टाइप्स होते हैं, एक स्टेटफुल होता है, एक स्टेटलेस होता है, और इसका कोई मतलब उतना नहीं होता है पार्ट, ठीक है। और जो तीसरा है Entity Beans, इसके दो पार्ट होते हैं, एक बीन मैनेज्ड परसिस्टेंस होता है, एक कंटेनर मैनेज्ड परसिस्टेंस होता है, जिसको शॉर्ट में CMP बोलते हैं नीचे वाले को, ऊपर वाले को BMP बोलते हैं, कहीं ऐसे भी लिख कर आ जाता है, ठीक। चलो अब बात करते हैं थोड़ा शॉर्ट शॉर्ट में कि सेशन बीन क्या होता है, Message-Driven Beans क्या होता है, Entity Beans, इनके बारे में अभी बहुत डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे पहले इसलिए बता देता हूँ कि थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा इन सभी के बारे में कि एक्चुअल में सारी चीज़ें क्या होती हैं, ठीक। चलो तो पहले पॉइंट को हम लोग समझते हैं सेशन बीन में। तो पहला पॉइंट पे क्या दिया हुआ है, session bean stores data of a particular user for a single session. अभी देखो इस पॉइंट को मैं बताने से पहले आपका कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर देता हूं कि सेशन क्या होता है ना। अभी देखो सेशन बीन को दिमाग से निकाल दो, Message-Driven Beans निकाल दो, Entity Beans, सबको दिमाग खाली करो। अभी यहाँ पर आओ, सेशन क्या होता है। तो बेसिकली सेशन यही होता है कि ये आप वेब ब्राउजर पर गए, आप गूगल क्रोम ओपन किए, ठीक। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आप किसी भी वेबसाइट पर चले गए, मान लो विकीपीडिया, गीक्स फॉर गीक्स पे चले गए, वहाँ पे कुछ, कुछ तुमने सर्च करके पढ़ रहे हो, कुछ भी तुमने सर्च किया, ठीक है, यानी कि सर्वर से और आपका एक सेशन क्रिएट हो जाता है वहाँ पे कि आप वहाँ से डेटा ले रहे हो और सेशन बन गया ना, सेशन क्रिएट हो गया। और सेशन एंड कब होता है, जैसे ही आप वेब ब्राउजर को बंद करोगे आपका सेशन एंड हो जाएगा। ये ध्यान देना अपने दिमाग में कि जैसे आप वेब ब्राउजर को बंद करते हो वैसे ही आपका सेशन एंड हो जाता है। और एक कुकीज का नाम आप लोग सुने होंगे, कुकीज। कुकीज जब भी आप किसी वेबसाइट पर विजिट करते होगे तो ये एक्सेप्ट करने के लिए आपको देता है। थोड़ा दिमाग चलाओ, सोचो कि कुकीज आपको एक्सेप्ट करने के लिए देता है कि नहीं देता है। तो जब आप कुकीज को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो ये आपके सिस्टम पर डाउनलोड या इंस्टॉल हो जाता है, जिससे क्या करता है कि आपके सिस्टम पर ये एक्टिविटी रखता है, नज़र रख रहा होता है कि तुम क्या कर रहे हो, किस सामान पे, प्रोडक्ट पे क्लिक कर रहे हो, इस वेबसाइट पर आके क्या तुम्हारा इंटरेस्ट है, काफ़ी चीज़ें देखता है। और कुकीज़ का अगर मैं एक बेस्ट एग्जांपल बताऊं तो अमेजन पर आप कोई सामान अगर सर्च करने जाते हो, एक बार अगर एक सामान को देख लेते हो ना तो पागल बना देता है तुम्हें कि यार अब तुम इस सामान को खरीद लो। मैं भी सर्च करता हूँ, आप भी लोग सर्च करते हो, तो यार हमेशा परेशान कर देता है, हर जगह ऐड दिखाता है। जो सामान हम लोग देखे रहते हैं ना, हर जगह दिखाता है कि अब तुम इस सामान को देख लियो तो अब खरीदो।
खरीदना चाहते हो नहीं खरीदना चाहते हो, अब खरीदो ही लो, इतना दिखा देता है ना यार कि परेशान कर देता है वो। तो यही होता है कुकीज़ का, यानी कि वो जान जाता है कि कौन बंदा ये किस पर क्लिक कर रहा है और क्या चीज़ें कर रहा है। आप एक चीज़ और ध्यान देते होगे कि अगर आपने बैग में आप जो ऐड टू कार्ट करते हैं, अपने ऐड टू कार्ट में अगर आप सामान को रख लेते हैं तो उसके बाद अगर आप दो तीन मिनट के लिए यार थोड़ा बैक आ जाते हो तो आपको नोटिफिकेशन देने लगता है कि आपके कार्ट में सामान है, उसे चेकआउट करो, उसे पेमेंट करो, उसे डिलीवर करो, ठीक है, ठीक है, यही सब चीज़ें बोलता है ना वो, आपको बार बार दिखाता है। तो ये सारी चीज़ें एक्टिविटी कुकीज़ की मदद से ही होती हैं, ठीक। तो मैं आपको रियल लाइफ का एग्जांपल इसीलिए बोलता हूँ ताकि आपको इंटरेस्ट है थोड़ा पढ़ने में कि हाँ जो मैं चीज़ें पढ़ रहा हूँ उसे रियल लाइफ से रिलेट हो रही हैं। और देखो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आ, मैं यहाँ पे थ्योरिकल थ्योरेटिकल चीज़ें कुछ ज़्यादा लिख देता हूँ, तो मैं यार देखो वैसे मैं आप लोगों को बता सकता हूँ पॉइंट पॉइंट लिख के, लेकिन मैं ये आप लोगों के लिए लिखता हूँ ताकि जब आप लोग स्क्रीनशॉट लो, जब आपको नोट्स में प्रोवाइड करूँ, ताकि सभी चीज़ें लिखी रहें तो आप आसानी से उन्हें पढ़ सको और चीज़ों को समझ सको। यानी कि अगर मैं भी शॉर्ट में समझाऊँ और शॉर्ट में ही आपको दे दूँ तो आप खुद ही नहीं समझ पाओगे। इसीलिए मैं यहाँ पे पूरे अच्छे तरीके से लिखता हूँ कि आपको अच्छे समझ में आ जाए। और मैं बहुत सारी चीज़ें भी नहीं थ्योरेटिकल लिखता हूँ, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ना, मैं वही सारी चीज़ें लिखता हूँ। तो आई होप कि आप लोग समझ रहे होंगे मेरी बातों को। चलो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि सेशन क्या होता है और कुकीज़ क्या होता है। तो अब चलो सेशन के बारे में बात करते हैं। तो सेशन बीन में जो पहला पॉइंट है, session bean store data of a particular user for single session. ठीक, जो सेशन बीन होता है ये पर्टिकुलर यूजर का जो डेटा होता है एक सिंगल सेशन के लिए स्टोर करता है। ठीक, उसके बाद देखो it can be stateful और स्टेटलेस। इसका कॉन्सेप्ट अभी स्टेटफुल स्टेटलेस का आगे देखेंगे क्या होता है। ठीक है, it is less resources intensive as compare to entity bean. ठीक है, इसके पास कुछ लेस रिसोर्सेस होते हैं as compare to entity bean. ये जो एंटिटी बीन है इसे कम रिसोर्सेस वगैरह यहाँ पे होते हैं। तो अभी देखेंगे एंटिटी बीन भी क्या होता है। Session bean get destroy as soon as user session terminates. वही सेशन बीन आपका डिस्ट्रॉय हो जाता है जैसे ही यूजर का सेशन टर्मिनेट होता है। वही सेशन मैंने बताया कब टर्मिनेट होता है, जैसे ही ब्राउजर बंद करते हो आपका सेशन टर्मिनेट हो जाता है और सेशन बीन भी वहां पे डिस्ट्रॉय हो जाता है आपका। ठीक, आई होप कि आप समझ रहे होगे। चलो सेकंड नंबर पे क्या दिया हुआ, Message-Driven Beans. तो message driven bean is a similar to session bean. Basically ये सेशन बीन की तरह ही कुछ सिमिलर होता है, लेकिन इसका सबसे माइनर जो डिफरेंस है मैंने यहाँ पे लिख दिया है, but it gets activated when only when asynchronous message arise arrives. यानी कि ये तभी एक्टिव होता है जब एसिंक्रोनस मैसेज आ रहे होते हैं। अब देखो आप अगर मेरी पिछली वीडियो देखे होंगे एजेक्स का कॉन्सेप्ट, एजेक्स की अगर वीडियो देखे होंगे मेरी जो पिछली यूनिट्स में मैंने कवर किया, तो मैंने उसे प्रैक्टिकल बताया कि कौन सी वेबसाइट आपकी एसिंक्रोनसली काम कर रही है, कौन नहीं करती है, मैंने बताया था। तो आपको मुझे नहीं लगता बताने की जरूरत है कि सिंक्रोनस क्या होता है। जिन लोगों को नहीं पता जाओ पीछे मेरी वीडियो देखो, वहाँ पे टाइम स्टैम्प भी मैंने दे रखा है, तो टाइम स्टैम्प में जाकर एजेक्स वाला पार्ट देख लेना, ये कवर हो जाएगा। ठीक, चलो मैं बता भी देता हूँ थोड़ा सा। देखो सिंक्रोनस में क्या होता है कि एक टाइम पे एक ही प्रोसेस हो रहा होता है और एसिंक्रोनस में एक टाइम पे मल्टीपल प्रोसेस हो रहा होता है, ठीक। मैंने वहाँ पे सिंगल पेज एप्लीकेशन का भी एग्जांपल दिया था, ठीक है, तो जाओ पहले वहाँ पे देख लो, डीप में पता चल जाएगा तुम्हें, ठीक। सेकंड पॉइंट पे आते हैं। When a message arrives, then the EJB container calls the message driven bean on message method to process the message. एक मैसेज मेथड को कॉल करता है, जो भी मैसेज आ रहे होते हैं उसे प्रोसेस करने के लिए, ठीक। चलो अब एंटिटी बीन की बात करते हैं। Entity beans represent persistent data storage. अब देखो एंटिटी बीन का परसिस्टेंट डेटा स्टोरेज का मतलब क्या है कि जो डेटाबेस में डेटा स्टोर हो, जाके हो रहा होता है ना स्टोर, बेसिकली ये डेटा एक्चुअल में जो स्टोर होता है जाके डेटाबेस में, स्टोरेज डिवाइस में, वो चीज़ों को ये दिखा रहा होता है, ठीक है, परसिस्टेंट डेटा स्टोरेज होता है, ठीक। उसके बाद देखो ये कोई लॉजिकली वगैरह नहीं बता रहा होता, एक्चुअल में जो डाटा स्टोर हो रहा होता है ना उस चीज़ की ये बात कर रहा होता है। अब देखो सेकंड पॉइंट पे, user data can be saved to database via entity beans and later on can be retrieved from the database in the entity beans. इसका मतलब क्या है, जो यूजर होता है वो डेटाबेस में डेटा को एंटिटी बीन की मदद से सेव कर सकता है और अगर वो रिट्रीव करना चाहता है यानी कि कुछ डेटा को वहां से एक्सेस करना चाहता है तो भी एंटिटी बीन की मदद से कर सकता है। यार देखो यहाँ पे डेटाबेस है, ये डेटाबेस आपका है, ठीक है। आप अगर एंटिटी बीन की मदद से यहाँ पे डेटा को आप क्या कर सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं और एंटिटी बीन की मदद से यहाँ से आप डेटा को निकाल सकते हैं, ठीक। हैप्पी हो, मज़ा आया, समझ में आया, ठीक है। तो इस वीडियो को एक लाइक करो एंड कमेंट करके बताओ मुझे कि हाँ आपको वीडियो समझ में आ रही है, ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है, ठीक है। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि यार आ, देखो वीडियो बहुत जल्दी जल्दी प्रोवाइड भी नहीं कराई जा सकती क्योंकि मैं कंटेंट नहीं ख़राब करना चाहता। जल्दी जल्दी प्रोवाइड करा कर कंटेंट भी अगर मैं ख़राब आपको प्रोवाइड करूँगा तो समझ में चीज़ें नहीं आएंगी, ठीक है। तो मैं कोशिश करता हूँ जल्द से जल्द अपलोड करने के लिए और कंटेंट भी मैं मेंटेन करने की कोशिश करता हूँ। तो आई होप कि आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। और वैसे भी यार आप लोग जानते हो कि मैं पूरी एक यूनिट को एक वीडियो में कवर करता हूँ तो थोड़ा टाइम तो लगता है ना यार उसमें, ठीक है।